असाम लेकूम, मरियम शेजाद हाजिरा आपके सामने, आज की ज़रे शेपी हम आपके साथ शेयर करेंगे, वो है राजिस्तानी बर्फी जो के बहुत ही मज़े की तयार होती है, इंग्रीडियन जो है हम आपको बताई देते हैं, यहाँ पर हमने दो कप के बराबर हमने बेसन साथ ही यहाँ पर एलाची है यह व्ोल्ड टीमस देखें हम एक टी श्पून के बराबर बदाम है, यहाँ जूव डाल नालना घू का साथ म॥ो सटा ख में आटे की तख और नालना गए में उसको बहुत ज़्यादा पानी नहीं डा पयावजा अ? यह देखे अब यह हमारी तयार हो गी है इस डो मेरे से थोड़ा सा हमने पीष लेना है और इससे हम Lebens मुठिया कर लेनी है कि जिस तरह हमने यह तयार की है इसको हमने फ्राइ किया है इस तरह करने के बाद यह देखें यह जितनी भी डो है इसको हमने इसी तरह ही इस तरह करके रखते जाना है इन सब डो को और इसके बाद हमने ऑईल में इसको फ्राइ करना है यह जो हमने मुठिया तयार की थी देखें इस तरह करके हमने और में इसको फ्राइ करना है तवे इसमें गोल्डन ब्राउन तक और होने तक हमने इसको फ्राइ करना है यहां पर आपको दिखाते है कि बिल्कुल इस तरह के हमने यह देखें यह बुठ्धिया तयार कर लेनी है सब्सक्राइब चीनी रिया था आधा कप पान डालके हमने यह छीरा त्यार करना यहां पर अब यह देखें जब इनको फ्राइब करना है तो अब हमने इनको ब्रेक करना है और यह देखें अच्छे तरीक से उड़ना है हमने इसको तोल लिया इन सब्वाइग साने प्ले ना है अब हम यह देखें यहां पर अब हम इसको ग्राइल करना थे यहां पर नहीं है कि यहां पर पहले हमने बेशन को हमने गुंदा इसकी दो तियार कि इसके बाद हमने इसके पीसे करके अनिन इसके ऐसे फाइन स में आप बना लिए और यह हमें यह देखेंगी बिरकुल हमें इस तरह का पौडर जो था बेशन हमें चाहिए था अब हमने यह जो शीरा तयार किया हुआ है अब यह देखें पर यह देखें यह दोडर ने अब हम इसको अच्छे तारीके में बात्व करें भीक बिल्कल सब आउगि milieu पर हमां राचिस्तानी वर्फित तैयार हो गहीं है हमने प уже बहुत जलदी ने के बाद हम इसके कर लें गए और इसब कर लेंगे अर बहुत तर्स्टेंट की दो सकते हैं अमीदा आपको यह रेसिपी पसंद आई होगी द्वाव में याद रखेगा आपके साथ फिर किसी नई रेसिपी के साथ मुलाकात होगी मेरे पेज को शेर कीजिए अलाहाफेज